स्मृति जी, अ, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपको बहुत बहुत बधाई। आप एक एक्ट्रेस से सिंगर बन गई है।
जी थैंक यू सो मच और सबसे पहले मेरे सारे दर्शकों को मेरा प्रणाम और लहरें देख रहे सारे दर्शकों को बहुत सारा प्यार।
स्मृति जी, इससे पहले भी मैंने कई बार आपके इंटरव्यू किया है, हमेशा मैं पूछती हूँ कि कब आप, अ, सिंगर बनोगे, कब गाना गाओगे, हमेशा आपने ना ही कहा है। अचानक से एक बड़ा धमाका।
हाँ, क्योंकि मेरा दूर दूर तक सिंगिंग से कोई वास्ता था नहीं और मुझे ऐसा नहीं लगता था कि मैं बहुत अच्छी सिंगर या मतलब रिकॉर्डिंग करने लायक सिंगर हूँ। लेकिन जेपी स्टार पिक्चर्स और अ, उनसे जुड़े लोगों ने, उन लोगों ने मेरे ऊपर ये भरोसा दिखाया। स्पेशली मैं नाम लेना चाहूँगी, मोती जी ने मेरे ऊपर बहुत भरोसा दिखाया कि नहीं मैडम आप कर सकती हैं। तो मैंने कहा why not give it a try. <laughs> तो इसलिए मैंने सोचा चलो देखते हैं।
तो कैसे शुरुआत कैसे हुई है, कैसे आपको लिरिक्स मिले, कैसे आपने, अ, थोड़ा तो रियाज किया होगा?
आ, हाँ बिल्कुल, शुरुआत ऑल ऑफ अ सडन ही हुई क्योंकि आ, जैसा कि आपने बताया कि आप बहुत बार मुझसे गवा चुकी हैं, तो <laughs> मैं भी कहीं सुन लिया होगा लोगों ने इंटरव्यूज़ में ही मुझे। और जब उन्होंने गाना बनाने की, रिकॉर्ड करने की ठानी होगी तो फिर उनको लगा कि मुझे ट्राई करना चाहिए। And one fine day he call me कि मैडम आपके लिए मैंने एक गाना का ट्रैक बनाया है। एंड आई वाज लाइक अच्छा <laughs> गाने का ट्रैक, तो हाँ मैम आप गाना गाओ ना, आप अच्छा गाओगे। फिर मैंने सोचा अच्छा ऐसा है क्या, तो फिर मैंने सोचा मैं पहले आकर ट्रैक सुनूंगी, मैं पहले ये देखूंगी कि मैं उस लायक ख़ुद को भी जज कर पाऊँगी कि नहीं। खुद के साथ मैं, एक होता है ना कि पहला कॉन्फिडेंस आना चाहिए। तो फर्स्ट डे मैंने ऐसे ही रफ़ गाया, मैंने कहा एक बार देखो कि कैसे गाते हैं, कैसे क्या होता क्या है वैसा। तो उसमें भी उन लोगों को, उन लोगों ने मुझे बहुत ये किया कि नहीं मैम अच्छा गा रहे हो आप, यू कैन डू इट. फिर थोड़ा दूसरी बार गाया तो लगा कि नहीं अब ये प्रॉपर है। तो जब आउटकम निकला तो हमने कहा कि अरे ये तो कुछ अलग ही आ गया। <laughs> तो एक हिडन टैलेंट मेरा खुद को पता चला मुझे।
जी। अ, स्मृति जी, अ, जब आप सिंगिंग करते हो, जब आप कोई गाना रिकॉर्ड करते हो तो छोटी-छोटी बारीकियां बहुत सारी देखने को मिलती है। अ, छोटी-छोटी बारीकियों का बहुत ध्यान रखना पड़ता है कि गलती ना हो जाए। आप जब, अ, श-, गाना रिकॉर्ड कर रही थी तो आपको ये सब बारीकियां पता चली होंगी, तो आपको लगा होगा कि एक गाना बनने में इतना कुछ होता है।
ऑफ कोर्स ये ऑल टुगेदर एक अलग वर्ल्ड है, बिकॉज हम लोग अभी तक गाना मुझे हमें मिल जाया करता था और हम उस पर लिपसिंग मैच करके परफॉर्म करते थे।
तो ये बिल्कुल अलग चीज़ है और गाना गाना बहुत अलग चीज़ है, क्योंकि आपको एक ट्रैक मिलता है और उस ट्रैक पर आपको सही सुर लगाकर सही वो थ्रो होना चाहिए, वॉइस थ्रो, और आपको फील भी आना चाहिए कि आप जो गा रहे हो, अगर आप दुखी हो तो सैड फील होना चाहिए, अगर आप खुश हो तो वो खुशी वाला फील होना चाहिए। तो वो छोटी छोटी चीज़ें वो बहुत मैटर करती है। और ये सब सच में मुझे पता चली कि एक सिंगर को कितनी मेहनत लगती है। <laughs>
जी स्मृति जी, अ, जानना चाहूँगी कि, अ, जो गाना है आपका उसके लिरिक्स राइटर कौन है, म्यूजिक किसने दिया है?
हाँ, लिरिक्स राइटर हैं इसके प्रकाश कुमार सिन्हा, और जिसको शायद जिनको हम प्रकाश बारूद के नाम से भी जानते हैं। और म्यूज़िक डायरेक्टर हैं इसके रोशन आयु आयुष जी हैं।
जी।
तो जेपी स्टार पिक्चर्स भोजपुरी के लिए ये गाना बना है और I am really happy कि uh, मुझे अच्छा फीडबैक मिल रहा है। <laughs>
जी, अ, पहला गाना था आपका, वो भी सैड सॉन्ग, तो, अ, कहीं ना कहीं, अ, दुखी, दुखी से शुरुआत किया है आपने?
हाँ। नहीं, ऐसा कुछ सोचा नहीं था, आ, लेकिन हाँ, जब मिला मुझे तो मुझे लगा कि वैसे भी मेरी जो ऑडियंस जो जिस तरह की से मुझे पसंद करती हैं, तो वो जब थोड़ा इंटेंस सीन होता है और थोड़ा आ, वैसा दुखी दुखी वाला सीन होता है, तो मुझे इनफैक्ट मेरे इस पर सोशल नेटवर्क्स पर ये मैसेज भी मिलते हैं, मुझे कमेंट्स भी मिलते हैं कि आप बहुत अच्छा रोते हो। <laughs> तो मैंने सोचा why not, अब सैड सॉन्ग ही है तो ठीक है। <laughs>
जी। हाँ, स्मृति जी, अ, जब ये गाना आपका रिलीज़ हुआ होगा, आपने अपने दोस्तों को, अपने करीबियों को, अपने कलीग्स को भेजा होगा, तो क्या-क्या कमेंट्स मिले? कोई शॉकिंग हुआ, कोई शॉक हो गया बहुत कि अरे अचानक से कैसे सिंगर बन गई तुम?
शौक से ज़्यादा लोग सरप्राइज हुए और सबने इनफैक्ट 99% लोगों ने यही कहा कि this is a hidden talent जो अभी तक हमें नहीं दिखा था कहीं भी आपका। और सबके सब बहुत खुश, बहुत मतलब बहुत पॉजिटिवली लोगों ने लिया और बहुत अच्छे से चेयरअप भी किया है मुझे, तो बहुत अच्छा लगा। <laughs>
स्मृति जी, आपने, अ, कई सारे एक्टरों के साथ काम किया है जो सिंगर रह चुके हैं, खासकर खेसारी लाल यादव जी के साथ काम किया है जो बहुत अच्छे सिंगर हैं।
जी जी।
तो कभी पहले, अ, उनकी तरफ से कोई आपको, अ, कहा गया होगा कि अरे, अ, गाना भी गा लो, मेरे साथ कोई गाना गा लो, ऐसा कुछ कभी आपको ऑफर मिला है?
नहीं, अभी तक तो नहीं। उनको भी ये बात पता नहीं थी कि मैं गाना गा सकती हूँ। <laughs>
अच्छा, उन्होंने सुना ये गाना?
आ, नहीं, अभी तक उनका फ़ोन तो नहीं आया, लेकिन आ, शायद हो सकता है आज ही रिलीज़ हुआ है सॉन्ग, तो हो सकता है अभी करेंगे फ़ोन।
जी।
I am waiting.
इसके बाद क्या प्लानिंग है सिंगिंग को लेकर, और क्या प्लानिंग चल रही है अभी? कोई और गाने पे काम चल, चल रहा है?
आ, हाँ, एक हमने आ, एक और सैड सॉन्ग ही रिकॉर्ड किया है, लेकिन वो इस गाने से उसका जॉनर बिल्कुल अलग है और आ, वो थोड़ा हमने होली को मद्देनज़र रखते हुए किया है, तो वो भी अपने आप में बहुत अलग है और मेरे लिए फिर से नया है, तो उसके लिए भी मैं उतनी ही एक्साइटेड हूँ।
जी, काफ़ी सारी एक्ट्रेसेस है जो इन दिनों सिंगिंग कर रही है, अक्षरा जी है, आम्रपाली जी है, पाखी जी ने भी एक हिंदी सॉन्ग किया, बहुत फेमस हुआ।
जी जी जी।
तो आपको कौन सी सिंगर है, कौन सी एक्ट्रेस है जिसका गाना आपको पसंद आता है, आप उसके गाने फॉलो करते हो, सुनते हो?
हाँ जी, हाँ जी। आ, ऐसे तो सारे जो मेरे को एक्टर्स हैं सबने शायद सबने ही एक तरह से रिकॉर्डिंग का वो ट्राई कर लिया है, सभी गा रही हैं। और जो मुझे अभी तक सबसे अच्छी लगती हैं और पब्लिक डिमांड में भी हैं तो वो है अक्षरा जी। और उनके उनका गाना इनफैक्ट मैंने लाइव पहले भी सुना हुआ है, तो वो मुझे थोड़ा बेटर लगती है।
जी, उन्होंने सुना आपका ये गाना, कुछ प्रतिक्रिया मिली उनकी तरफ से?
अब मुझे पता नहीं अभी तक तो अभी तक सुना है या नहीं सुना है, लेकिन देखते हैं। <laughs> आज अभी मुझे लगता है तीन चार घंटे ही हुए हैं रिलीज़ हुए, तो हो सकता है अब उन लोगों का भी आए, फ़ोन्स आए, कॉल्स आए, देखते हैं क्या होता है। <laughs>
अच्छा, अब मान सकते हैं कि smrity Sinha भी सिंगिंग में पूरी तरह से अब उतर चुकी है मैदान में, अब उनका कंटिन्यू गाना आता रहेगा?
हाँ, गाना क्योंकि एक वो डर था मेरे अंदर शायद कि मैं नहीं गा सकती हूँ, लेकिन अब वो निकल गया है। तो अब अगर मुझे गाने के लिए कोई आ, कहता भी है तो I am like हाँ, I can do it, why not. ज़रूर गाना तो ज़रूर चाहूँगी मैं।
जी, ये हो गई गाने की बात। स्मृति जी, फिल्म आपकी रिलीज हुई bhag khesari bhag, काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छी प्रतिक्रिया मिली दर्शकों से, आप कुछ कहना चाहूँ, चाहेंगी उस फिल्म के बारे में?
फिल्म के बारे में मैं यही कहना चाहूँगी कि दर्शकों ने मुझे बहुत बहुत एकदम बोलते हैं ना दिल से प्यार दिया है और फिल्म को मुझे लगता है कि सुपर डुपर हिट बनाने में सिर्फ और सिर्फ दर्शकों का ही हाथ होता है किसी भी फिल्म को। तो आ, कुछ गैप के बाद मेरी ये फिल्म आई थी और इस फिल्म ने अपना मार्क छोड़ा दर्शकों के बीच, तो इसके लिए मैं दर्शकों के भी और भगवान के भी बहुत आभारी हूँ।
जी, आगे क्या प्लानिंग है फिल्मों को लेकर, आगे क्या-क्या चल रहा है अभी?
आ, फिल्मों को लेकर चल रहा है और अभी तो सरप्राइज़ देना मैंने शुरू किया है। <laughs> आगे आगे देखिए 2020 में Smrity Sinha is full of surprises, तो जस्ट वेट एंड वॉच।
2020 में धमाका होगा।
जी। अ, अच्छा अ, जैसे सिंगिंग की बात हो रही है तो अ, कोई एक सिंगर होता है जिसको आप अपना आदर्श मानते हैं, उसके गाने सुनते हो। एक होता है ना कि आप अ, रोज़ाना थक हार के किसी ना किसी सिंगर को, आपका जो फ- चहेता सिंगर होता है उसके गाने सुनते हो, तो स्मृति के जीवन में ऐसा कौन सा सिंगर है?
हम्म। सोनू निगम, अनडाउटेडली। उनके तरह होता है ना, वो कुछ भी गा सकते हैं और उतने ही प्यार से गाते हैं। तो मैं उनकी बचपन से फ़ैन हूँ एंड डाई हार्ट फ़ैन हूँ ऐसा। <laughs>
अ, कुछ कहना चाहेंगी फैंस को जो, अ, जो एक नई शुरुआत आपने की है, उसको प्यार दे रहे हैं उसके लिए?
जी। जी, तो मेरे फैंस को मैं ये कहना चाहूँगी कि जिस तरह से आप लोगों ने मुझे फ़िल्मों में सराहा है, मेरी एक्टिंग को सहारा सराहा है और मुझे अपने दिल में बसा कर रखा है, वैसे ही आप लोग मेरी गाने को सुनिए। अगर उस लायक लगे तो थोड़ी बहुत जगह मेरे गाने को भी दे दीजिएगा। <laughs>
Thank thank you so much Smriti ji.
Thank you.